हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका SANKALP शिक्षा के यूट्यूब चैनल में। आइए आज हम लोग देखते हैं कर्रेंट अफेयर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए क्वेश्चन नंबर एक में है, 25 मार्च 2023 को सीएसआई की तरफ से बिहार की किस परियोजना को अवार्ड ऑफ एक्सेलेंस से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन ए है गंगा आपूर्ति योजना, बी है गया जी डैम, सी है जल जीवन हरियाली और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जल जीवन हरियाली मिशन को सीएसआई की तरफ से अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। देखिए सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू के क्षेत्र कार्यालय और नवाचार केंद्र का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है हैदराबाद, बी है बेंगलुरु, सी है नई दिल्ली और डी है देहरादून। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली। नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का क्षेत्रीय कार्यालय एवं नवाचार केंद्र का उद्घाटन किया गया है, इनोवेशन सेंटर का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड नंबर, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने भारत में महिला और पुरुष 2022 रिपोर्ट कब जारी की है? देखिए ऑप्शन ए है 27 फरवरी 2023, बी है 1 मार्च 2023, सी है 8 मार्च 2023 और डी है 15 मार्च 2023। इसमें सही आंसर हो जाएगा 15 मार्च 2023 को सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय, कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने भारत में महिला और पुरुष 2022 की रिपोर्ट जारी की है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर, नागालैंड में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कितनी सीटों पर विजय प्राप्त की है? ऑप्शन ए है 25, बी है 37, सी है 12 एंड डी है 7। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 12, 12। नागालैंड में विधानसभा जो चुनाव अभी हाल ही में हुए थे उसमें बीजेपी ने ट्वेंट, अ, 12 सीटें प्राप्त की है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, 22 मार्च 2023 को मनाए गए बिहार दिवस की थीम क्या है? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाला एग्जाम में बिहार से संबंधित है। ऑप्शन ए है युवा शक्ति बिहार की प्रगति, बी है युवा महिला बिहार की प्रगति, सी है स्वच्छ जल और डी है जल जीवन हरियाली। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए युवा शक्ति बिहार की प्रगति। युवा शक्ति बिहार की प्रगति यह बिहार दिवस की जो थीम मनाई गई है 22 मार्च 2023 को, बिहार दिवस जो मनाया गया उसका थीम है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित देशों की सूची भारत में किस स्थान पर है?
भारत किस स्थान पे है इसमें? तो देखिए ऑप्शन ए में दिया गया पंद्रहवें, बी में है अठारहवें स्थान और सी में है पच्चीसवें स्थान और डी में है तेरहवें स्थान पे। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा, तेरहवें स्थान पे भारत को वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में रखा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, हाल ही में किसे नेपाल के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? ऑप्शन ए है रामचंद्र पैडोल, बी है शशांक कोइराला और सी है प्रकाश मान सिंह, डी है गगन कुमार थापा। इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसमें रामचंद्र पैडोल को नेपाल के राष्ट्रपति के रूप में हाल ही में चुना गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में त्रिपुरा में संपन्न विधानसभा चुनाव के बाद किसने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? देखिए ऑप्शन ए है नेफियो रियो, बी है कोनराड संगमा, सी है मानिक साहा और डी है शारदा देवी। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मानिक साहा। ठीक है, मानिक साहा ने ही त्रिपुरा में जो अभी हाल ही में विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए हैं उसमें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं, या दूसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं, पहले भी यही थे मुख्यमंत्री। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी भारत में महिला और पुरुष 2022 रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2036 तक लिंगानुपात कितना अनुमानित है? ऑप्शन ए है नौ सौ अंठावन, बी है नौ सौ अड़तीस, सी है नौ सौ साठ और डी है नौ सौ बावन। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नौ सौ बावन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस खिलाड़ी या किन खिलाड़ी का चयन भारतीय स्ट्रेंथ लिफ्टिंग टीम में हुआ है? ऑप्शन ए है गोविंद कुमार, बी है हेमा कुमारी, सी है बोथ ए एंड बी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गोविंद कुमार और हेमा कुमारी का चयन भारतीय स्ट्रेंथ लिफ्टिंग टीम में हुआ है, बिहार से हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ नंबर में है, मार्च 2023 में पाँच दिवसीय एग्री यूनिफेस्ट सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन कहाँ हुआ है? ऑप्शन ए है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद समस्तीपुर, कृषि विश्वविद्यालय बंगलुरु, चंद्रशेखर आजाद कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर, फिर नेक्स्ट है सरदार पटेल कृषि प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ। तो ये कहाँ हुआ है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चंद्रशेखर आज़ाद कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर को बोला, कानपुर में ही पाँच दिवसीय एग्री फेस्ट, एग्री यूनिफेस्ट सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर, हाल ही में किस देश ने पारित द्विदलीय प्रस्ताव में मैकमोहन रेखा को अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता देते हुए अरुणाचल प्रदेश को भारत का अभिन्न अंग स्वीकार किया है? देखिए ऑप्शन ए है संयुक्त राज्य अमेरिका, बी है ऑस्ट्रेलिया, सी है जापान और डी है फ्रांस। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यूएसए अमेरिका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी सिपरी रिपोर्ट 2023 के अनुसार कौन सा देश 2022 में विश्व का अग्रणी हथियार आयातक देश रहा है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए है पाकिस्तान, बी है सऊदी अरब, सी है भारत और डी है तुर्की। ठीक है, तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वह है भारत। भारत ही सिपरी रिपोर्ट 2023 के अनुसार से 2022 में विश्व का सबसे अग्रणी हथियार आयातक देश रहा है, जबकि 2023 में यह दूसरे स्थान पर आयातक देश में के रूप में रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर है, 6 मार्च 2023 को जारी केंद्र सरकार की एक अधिसूचना के अनुसार बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की गई है? ऑप्शन ए है 8%, बी है 10%, सी है 15% और डी है 5%। तो ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन बी 10% इसका आरक्षण के लिए, पूर्व अग्निवीरों के लिए आरक्षण के लिए इसमें घोषणा की गई है बीएसएफ में। देखिए हाल ही में ईस्ट जोन महिला रोड साइकिलिंग लीग में ओवरऑल चैंपियन कौन बना है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 16 नंबर, हाल ही में संपन्न ईरानी कप में कौन सी टीम विजेता बनी? ऑप्शन ए है शेष भारत, बी है मध्य प्रदेश, सी है सौराष्ट्र और डी है कर्नाटक। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा शेष भारत। बोल रहा है कि ईरानी कप का टीम का विजेता कौन रहे हैं, तो शेष भारत टीम ईरानी कप का विजेता रही है, विजेता बना है। फरवरी 2023 में संपन्न महिला क्रिकेट विश्व कप का खिताब किस देश ने जीता है? ऑप्शन ए है दक्षिण अफ्रीका, बी है ऑस्ट्रेलिया, सी है भारत और डी है इंग्लैंड। ठीक है, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया, जो हाल ही में 2023 में संपन्न हुआ है महिला क्रिकेट विश्व कप, इसका खिताब जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नंबर, करा निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही नहीं है? ऑप्शन ए है देखिए 3 मार्च विश्व वन्य जीव दिवस, नेक्स्ट है 22 मार्च विश्व, विश्व दिवस लिखा गया, जबकि यहाँ पे विश्व जल दिवस होना चाहिए था। फिर है 21 मार्च विश्व वन दिवस, फिर है नेक्स्ट 20 मार्च विश्व मौसम विज्ञान दिवस। ठीक है, इसमें जो सुमेलित नहीं है वह हो जाएगा ऑप्शन डी 20 मार्च विश्व मौसम विज्ञान दिवस, ये गलत है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, पंचानवे ऑस्कर अवार्ड समारोह में भारतीय फिल्म आर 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 के गीत नाटू नाटू ने सर्वश्रेष्ठ मूल ओरिजिनल गीत की श्रेणी में ऑस्कर जीता है। इस गीत के निर्देशक निम्न में से कौन है? ऑप्शन ए है एम एम कीरावानी, बी है एम एस विश्वनाथन, सी है ए आर रहमान और डी है रवि। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा एम एम कीरावानी।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, हाल ही में बिहार से किस किसे स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है सरिता गुप्ता, बी है बबीता गुप्ता, सी है शोभा गुप्ता और डी है नीलम गुप्ता। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बबीता गुप्ता को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर, करा भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने डिजिटल भुगतान जागरूकता सप्ताह 2023 के अवसर पर हर पेमेंट डिजिटल अभियान का शुभारंभ कब किया है? ऑप्शन ए है 15 मार्च 2023, बी है 1 मार्च 2023, सी है 6 मार्च 2023 और डी है 27 फरवरी 2023। इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 6 मार्च 2023 को आरबीआई के द्वारा जो डिजिटल भुगतान किया जाएगा उसके लिए जागरूकता सप्ताह चलाया गया है। ऐसे भी बहुत तीव्र गति से भारत में डिजिटल पेमेंट किया जा रहा है। ठीक है, हर पेमेंट डिजिटल का शुभारंभ भी किया गया आरबीआई के द्वारा 6 मार्च 2023 को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कब कोच्चि में आरएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया है? ऑप्शन ए है 28 फरवरी 2023, बी है 16 मार्च 2023, सी है 10 मार्च 2023 और डी है 8 मार्च 2023। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 16 मार्च 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आरएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, हाल ही में किस भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड बीपीसीएल का अध्यक्ष एवं प्रबंधन निदेशक नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है संतोष कुमार यादव, बी है जी कृष्ण कुमार, सी है विवेक जौहरी और डी है मिनेश सी शाह। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, जी कृष्ण कुमार को बीपीसीएल के अध्यक्ष एवं प्रबंधन निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 24, प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता एवं फिल्मकार सतीश कौशिक का निधन कब हुआ है? ऑप्शन ए है 26 फरवरी 2023, बी है 1 मार्च 2023, सी है 9 मार्च 2023 और डी है आठ अठारह मार्च 2023। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 9 मार्च 2023 को सतीश कौशिक जी का निधन हो गया है, जो अभिनेता थे। क्वेश्चन है 25 नंबर, अठारहवीं नेशनल यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के पीयूष राज ने डेकाथलॉन में कौन सा पदक जीता है? ऑप्शन ए है स्वर्ण पदक, बी है रजत पदक, सी है कांस्य पदक और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रजत पदक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मेघालय में संपन्न विधानसभा चुनाव में कौन सा राजनीतिक दल सर्वाधिक सीट जीतकर राज्य का सबसे बड़ा राजनीतिक दल बना है? ऑप्शन ए है यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी, बी है नेशनल पीपुल्स पार्टी, सी है कांग्रेस और डी है भारतीय जनता पार्टी। तो ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो जाएगा, नेशनल पीपुल्स पार्टी। यही जो अभी हाल में ही विधानसभा में चुनाव हुआ था जिसमें सर्वाधिक सीट जीत करके सबसे बड़ा राजनीतिक पार्टी के रूप में उभरी है एनपीपी नेशनल पीपुल्स पार्टी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 27 नंबर, हाल ही में Stockholm International Peace Research Institute SIPRI द्वारा जारी 2023 की रिपोर्ट के अनुसार 2018 से 22 के बीच भारत की हथियार खरीद में कितने प्रतिशत की कमी आई है? ऑप्शन ए है 15 प्रतिशत, बी है 8 प्रतिशत, सी है 11 प्रतिशत और डी है 12 प्रतिशत। तो इसमें ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 11 प्रतिशत की कमी आई है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 नंबर, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार कौन सा देश आतंकवाद से सर्वाधिक प्रभावित है? ऑप्शन ए है ईरान, बी है अफगानिस्तान, सी है सीरिया और डी है पाकिस्तान। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अफगानिस्तान। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 नंबर, 6 मार्च 2023 को भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा प्रारंभ किए गए हर पेमेंट डिजिटल अभियान का विषय क्या है? ऑप्शन ए है डिजिटल पेमेंट अपनाओ औरों को भी सिखाओ, ऑप्शन बी है डिजिटल भुगतान सभी समाधान, ऑप्शन सी है डिजिटल पेमेंट सुरक्षित भविष्य और ऑप्शन डी है डिजिटल पेमेंट सीखता भारत। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा 29 का ऑप्शन ए डिजिटल पेमेंट अपनाओ औरों को भी सिखाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 30 नंबर, करा हाल ही में पटना हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश किन्हें नियुक्त किया गया है? देखिए ऑप्शन ए है के विनोद चंद्रन, बी है आर चंद्रन, सी है के चंद्रन और डी है बी चंद्रन। इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए के विनोद चंद्रन जी को हाल ही में पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। ऑप्शन फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 31 नंबर, हाल ही में जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है एक सौ इक्कीसवां स्थान, बी है एक सौ आठवां स्थान, सी है एक सौ छब्बीसवां स्थान और डी है एक सौ ग्यारहवां स्थान। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक सौ छब्बीसवां स्थान बिहार विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 में भारत को यह स्थान मिल प्राप्त हुआ है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 32, भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जिनका निधन 2 मार्च 2023 को हो गया है, ऑप्शन ए कौन कौन से हैं? Option A M M Sikri, option B A N Ray, option C S L Dutt, option D A M Ahmadi. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option D A M Ahmadi, जिनका हाल ही में निधन हो गया, जो पहले भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, हाल ही में किस मंत्रालय ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इकोसिस्टम के लिए एक मसौदा रोड मैप तैयार करने हेतु एक टास्क फोर्स का, टास्क फोर्स का गठन किया गया है? टास्क फोर्स का गठन किया है। ऑप्शन ए है देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय, बी है कानून और न्याय मंत्रालय, सी है सूचना प्रसारण मंत्रालय और डी है कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four number question, question number thirty four, नौ मार्च 2023 को पूर्व सांसद डॉक्टर कर्ण सिंह की पुस्तक Mundaka Upanishad the bridge to immortality पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बी है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, सी है गृह मंत्री अमित शाह और डी है उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा Mundaka Upanishad the bridge to immortality पुस्तक का विमोचन किया गया है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, हाल ही में बिहार के किस योजना को सीबीआईपी अवार्ड 2022 दिया गया है? तो ये ऑप्शन ए है इसमें जल जीवन हरियाली, बी है गंगा जल आपूर्ति योजना, सी है मुख्यमंत्री साइकिल योजना और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गंगा जल आपूर्ति योजना, जो कि बिहार के नालंदा जिला में राजगीर, नवादा, बोधगया ये सभी जगहों पे इसको पहुंचाया गया, गंगा जल को आपूर्ति की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी सिक्स नंबर, पंचानवे ऑस्कर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का पुरस्कार किसे मिला है? ऑप्शन ए है the story of India, B है महाकुंभ मेला, सी है चिल्ड्रेन ऑफ फायर और डी है द एलिफेंट विस्पर्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, the elephant whispers को सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का पुरस्कार पंचानवे ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व तपेदिक दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए है पंद्रह मार्च, बी है बाईस मार्च, सी है चौबीस मार्च और डी है सोलह मार्च। तो ये ऑप्शन सी सही हो जाएगा, चौबीस मार्च। तो चौबीस मार्च को ही विश्व तपेदिक दिवस मनाया जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, हाल ही में किसे बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन ए है असगर वजाहत, बी है डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, सी है डॉक्टर कर्ण सिंह और डी है अरुंधति राय। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित करने की घोषणा की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर, हाल ही में सर डेविड चिपरफील्ड ने 2023 का प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार जीता है, वह किस देश से संबंधित है? ऑप्शन ए है जर्मनी, बी है ब्रिटेन, सी है संयुक्त राज्य अमेरिका और डी है फिनलैंड। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Britain. Next question देखिए चालीस नंबर, बिहार के किस वर्ष बिहार में किस वर्ष प्रयाग हिंदी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए है 2023 में, बी है 24 में, सी है 2025 में और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2024 में साहित्य हिंदी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर, हाल ही में किसे 2022 के लिए प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है विक्रम शर्मा, बी है नम्रता श्रीवास्तव, सी है रजनी राजेंद्र और डी है शिव शंकरी। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी शिव शंकरी को 2022 के लिए प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, फोर्टी टू में है तेरह मार्च 2023 को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? ऑप्शन ए है सुरेखा यादव, बी है रेखा यादव, सी है पूजा सिंघल और डी है नम्रता बिश्नोई। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सुरेखा यादव। सुरेखा यादव जो कि बहुत ही प्रचलित महिला हैं इंडियन रेलवे में, इन्होंने ही वंदे भारत ट्रेन को पहली बार संचालन करने वाली, मतलब ये पहली महिला बनी है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर, मार्च 2023 में हिंद महासागर क्षेत्र में आयोजित नौसेना के बहुपक्षीय अभ्यास ला पेरोस के तीसरे संस्करण में निम्न में से किस देश किस एक देश की सेना ने भाग नहीं लिया था? ऑप्शन ए है भारत, बी है जापान, सी है अमेरिका और डी है इंडोनेशिया। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इंडोनेशिया की सेना ने भाग नहीं लिया था ला पेरोस के तीसरे संस्करण जो बहुपक्षीय नौसेना के युद्धाभ्यास हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, भारत में मार्च 2023 में द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र के तेरहवें संस्करण में भारतीय सेना के साथ किस देश की सेना ने भाग लिया है? ऑप्शन ए है फ्रांस, बी है सिंगापुर, सी है ऑस्ट्रेलिया और डी है ब्रिटेन। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सिंगापुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में टीबी उन्मूलन में बेहतर प्रदर्शन के लिए बिहार के किस जिले को गोल्ड मेडल मिला है? ऑप्शन ए है मुजफ्फरपुर, बी है समस्तीपुर, डी है ए और बी दोनों और सी है ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं।
देखिए तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मतलब मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर दोनों जिलों को टीबी उन्मूलन में बेहतर कार्यक्रम या बेहतर कार्य करने के लिए, बेहतर प्रदर्शन के लिए बिहार को, बिहार के दोनों जिले को गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 46 नंबर, हाल ही में किसे संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? ऑप्शन ए हो जाएगा अनीता रत्नम, ऑप्शन बी है आनंद शंकर जयंत, ऑप्शन सी है आनंदी रामचरण और ऑप्शन डी है बॉम्बे जयश्री। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बॉम्बे जयश्री को संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, मार्च 2023 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ युवा परिषद की 16वीं बैठक का आयोजन कहाँ हुआ है? ऑप्शन ए है नई दिल्ली, बी है बीजिंग और सी है मास्को, डी है अहमदाबाद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली में एससीओ शंघाई सहयोग संगठन युवा परिषद की 16वीं बैठक का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, हाल ही में 19वीं बिम्स्टेक मंत्रिस्तरीय बैठक किस देश की अध्यक्षता में आयोजित हुई है? ऑप्शन ए है बांग्लादेश, बी है म्यांमार, सी है भारत और डी है थाईलैंड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी थाईलैंड। उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय की जो बैठक हुई है यह थाईलैंड की अध्यक्षता में आयोजित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 नंबर, मार्च 2023 में साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ है। ऑप्शन ए है सारनाथ, बी है बोधगया, सी है नई दिल्ली और डी है अमरावती। तो 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नई दिल्ली। साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में हुआ 2023 में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन भी है 50 नंबर। मार्च 2023 में नई दिल्ली में आयोजित डिजिटल स्वास्थ्य पर दो वैश्विक, दो दिवसीय वैश्विक सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की है? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री, बी है केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री, सी है केंद्रीय गृह मंत्री और डी है राष्ट्रपति। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री, ऑप्शन बी। ठीक है, ये था पूरा 50 क्वेश्चन जो बिहार से और महत्वपूर्ण था और पूरे राष्ट्रीय स्तर पर भी जो भी करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो सभी क्लियर हो गए। ठीक है, अब इसको एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।